देखो अगर एक चार्ज पार्टिकल है उसको मैं ले जाके magnetic field में छोड़ दिया, उस पर ऑलरेडी चार्ज है तो उस पर फोर्स का एक्सप्रेशन कितना होगा। अगर आप magnetic field में ले जाके किसी चार्ज पार्टिकल को छोड़ दोगे तो हम सबको पता है कि अगर, अगर मान लो electric field इधर है और magnetic field इधर है, तो अगर मैंने एक चार्ज पार्टिकल जिस पे already Q not equal to zero है, अगर मैंने इसको भी वेलोसिटी दे दिया तो magnetic field force लगा भी सकता है और नहीं भी लगा सकता है, बट electric field तो लगाएगा ही लगाएगा यार फोर्स। कुल मिला के इन जनरल अगर ये दोनों जो फोर्स लगाते हैं नेट फोर्स, तो उन दोनों का कंसेप्ट ये है force due to electric vector और force due to electric field और force due to magnetic field का वेक्टर सम कर लेते हैं। तो इलेक्ट्रिकल फोर्स जो है वो वेक्टर में लिखोगे तो क्यू ई और मैग्नेटिक फोर्स लिखोगे तो वी क्रॉस बी के इक्वल होता है, तो ये हमारे पास आ जाएगा ये वाला चीज़, तो ये आ जाएगा नेट फोर्स ये वाली चीज़। तो यहाँ से मुझे ये एक्सप्रेशन मिल जाएगा। तो क्यू ई क्यू कॉमन हो गया, E V cross B, Q E Q V cross B, मतलब ये ऑप्शन सही है। लॉरेंट्ज़ फोर्स ये थ्योरेटिकल बात है, पढ़े होगे। Magnetic field of a given length of wire single turn coil it centre is B. अगर एक कॉयल है उसके सेंटर पर जो मैग्नेटिक।